इस जड़के साथ उपनी पहले की तरह ही रहेगी बल्कि आज की डेट में रिस्पॉंसिलिटी और ज्यादा डबल होगी इस्टेट को लिखते ही तो क्योंकि जो हम लोग अभी तक करते आये हैं उस पर अपने को पहली बातों कंसिस्टेंसी उस पर बनाते रखनी होगी साथ म अपने एक्स्पेक्टेशन भी कोर्फ अपने सीनियर्स की अपने और नेशिन के अपने से उस तरी जैसे ही जितना आप अच्छा करते जाए उस तरीके से वह बढ़ते जाती है ठीक ना तो एक कमिटमेंट अपने को यह चाहिए होगा कि अपने कहीं भी रहे पर जो काम करने की कोशिश करेंगे और कभी भी कोई ऐसी स्थित नहीं बननी चाहिए कि अपने को यहां से जाने के बाद कि यह चीजे पहले अची थी बाद में गड़बड होगी कोई कंप्लेन ऐसी है कि कोई अपने को बुले बाद में बीट पीछे कि यह चीजे अब कहां पैसा हो अपना हंडेट परसेंट पूरे डेडिकेशन के साथ ऑनिश्टी के साथ ऑनर सीप के साथ अब अपसकाम को लेंगे सारे चैलेंग्ज जैसे आगे भी करेंगे और आने वाले टाइम्स में भी जो बजट्स अपने को मिलेंगे वह अपने उसको प्रॉपर एचीव करेंगे और सेम जो अपना पॉट्फोलियो है इस्पेशली में नौच-छथिस गड़ के बारे में बोलना चाहूंगा कि अपने कैरियर का लगबग लगबग 75% टाइम मैंने यहां पर दिया हुए है और पॉट्फोलियो में हम लोग हमेशा पूरे स्टेट में बेस्ट रहे हैं अगर हम एरिया वाइस की बात करें तो आगे भी उम्मीद करूंगा फुर्चीश की भी कंसिस्टेंसी जो है आगे बने लें ठीक है ठीक है ठीक है